तो बच्चों, आज हम खेल खेल में सीखेंगे सम संख्या और विषम संख्या, ठीक है?
Yes, ma'am.
अब मैं एक से लेके बीस तक कुछ भी अंक बोलूँगी, ठीक है? कुछ भी बोलूँगी, जैसे मैं बोलूँगी दो, नौ, तो एक से बीस तक ही बोलूँगी अभी। जब आपको आ जाएगा फिर आप आगे भी इसको हम खेलेंगे। हाँ, तो एक से बीस तक आप सबको दो का पहाड़ा आता है?
Yes, ma'am.
चलो ये आ जाओ, एक सुनाओ आगे आकर।
दो एकम दो, दो चार, दो तीन छः, दो चौको आठ, छः दस, दो छक्का बारह, सत्ते चौदह, दो अट्ठे सोलह, दो नौ अठारह, दो दसाम बीस।
ठीक है, तो इसने सब सबको आता है ना, सुना सबने?
Yes,
अच्छा, दो चक्को आठ, दो सत्ते
दो चौको आठ, चौदह,
दो अट्ठे दो दूनी चार।
सोलह, चार।
तो जहाँ जहाँ पे दो के ये आ रहे हैं अंक, ठीक है। अब जो हम खेल खेलेंगे उसमें जब मैं दो एक से बीस तक कुछ भी अंक बोलूँगी, अगर मैं बोलूँगी चौदह तो उसमें दो का भाग जाता है, दो सत्ते चौदह होता है ना, तो उसमें तुम बैठ जाना, ठीक है।
Yes, ma'am. Ma'am.
ऐसे अगर मैं बोलूँगी दो अट्ठे सोलह, नहीं दो सोलह बोलूँगी तो तुमको पता है दो अट्ठे सोलह होता है, उसमें बैठ जाना। अब मैं चार बोलूँगी तो दो दूनी कितना होता है, उसमें भी बैठ जाना।
चार,
अब जैसे मैं दस बोलूँगी, दो पंजे कितना होता है, बैठ जाना।
दस।
यानी कि जिसमें दो का भागा जा रहा है उसमें तुम क्या करोगे, और जिसमें नहीं जा रहा है उसमें खड़े रहोगे, ठीक है।
बैठ जाएँगे। रहेंगे।
तो ध्यान से खेलना, ठीक है, ध्यान से खेलो, ठीक है। अब मैं बोल रही हूँ बैठना है, देखो जिसमें दो का भागा जा रहा है, एक बार और बोल रही हूँ, आठ, पाँच, जो लोग बैठे रह गए वो आउट, क्योंकि जिसमें दो को भाग नहीं जा रहा उसमें क्या करना है, खड़े होना है, ठीक है। चार, तीन, दस, बारह, बारह में कौन कौन खड़े हुए हैं, आउट। हाँ, जो लोग बच गए वो लोग क्लोज हो जाओ, नज़दीक आ जाओ, नज़दीक आ जाओ, ठीक है। पाँच, सोलह, उन्नीस, सीमा आउट। अच्छा, छः, अंशिका आउट, छः में बैठना था, दो का भागा जाता ना। चलो चार, चार में बैठे रहना था, कौन कौन खड़े हुआ? हाँ, भावना भी खड़ी हुई है, तो कौन बनाई विनर?
तो हिमांशी खड़े हो, चलो, ठीक है? तो ऐसे हम ये खेलेंगे गेम। आया समझ में? तो सम, यानी कि अगर मैं कहूँगी, अगर कभी आपको सोचना हो, कभी सोचोगे सम संख्या क्या होती तो आप ये कहें, सोच के है ना, जो गतिविधि कराई थी जिसमें हम बैठे थे वो क्या थी? सम संख्या। जिसमें तुम बैठे थे वो कौन सी संख्या थी?
सम संख्या।
हाँ, और जो खड़े रहे वो विषम, जो खड़े रहे वो विषम। तो जिस संख्या के बोलने से जो अंक मैंने बोला जिसमें आप लोग बैठे रहे वो क्या हुई? क्या हुई वो?
सम संख्या।
जोर से बोलो, क्या हुई?
सम संख्या।
हाँ, ऐसे आगे अब चौबीस, चौबीस में तुम कॉपी में भागा दोगे तो चौबीस में भी जाता है दो का भागा, तो वो क्या हो जाएंगे? सम संख्या। क्या हो जाएंगे?
सम संख्या।